दोस्तों, बहुत सी स्थितियों में हमें कुछ छोटी मोटी दवाईयों, कुछ खास मुस्खों की जरूरत पड़ती है, जो समस्या होने पर तुरंत आराम कर सकें और उसे ठीक कर सकें। होम उपैथि के कुछ इन ही फारमूलों, इन ही खास मुस्खों को अपने इस साथ टर्म वीडियो के माध्यम से आपके सामने लाता रहूँगा। नमस्कार दोस्तों, मैं डाक्टर रतनेश, आपका मेरे इस यूटूब चैनल पर बहुत-बहुत हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे मल के कड़े होने और कब्ज में विशेश रूप से उप्योगी एक होम्यूपैथिक फारमूले के बारे में। तो चलिए, सुरू करते हूँ। दोस्तों, यदि लेटरिंग कड़ा हो जाए, मल करते समय बहुत अधिक ताकत लगानी पड़े। खिचाओ हो, दर्द हो, समस्या की अभी सुरुवात हुई हो या बहुत अधिक लंबे समय से हो। तो आज मैं आपको एक खुम्य उपैथिक फारमूला, एक खुम्य उपैथिक नुस्खा के बारे में बताऊंगा। पर इससे पहले ये दो काम बहुत जरूरी हैं। अपनी दिन्चरया, अपने जीवन सेली, अपने खान-पान का ध्यान रखें। संतुलित भोजन पर बल दें। अपने भोजन में हरी सबजिया और सलाद बढ़ा कर खाएं। पानी खुपियें तथा खाना और पीना दोनों समय पर हो इस बात का भी ध्यान रखें। इन दवाओं के साथ इन सब तरह की सावधानियों से आपकी समस्या बिलकुल ठीक हो जाएगी। दवाएं किसी भी होम्योपैथिक मेटकली स्टूर और आनलाइन आसानी से मिल जाएंगे। लाइटरिंग या मल के कड़े होने में एक होम्योपैथिक फार्मूला, होम्योपैथिक मेटसिन, नक्स 200 और 1130 बहुत ही अच्छा लाब करती हैं। इन सब तरह की स्थितियों में नक्स 200, 2-3 बूद या 4-6 गोली दिन भर में 2 बार, खास कर 2 बार आराम करते समय और रात में सोते समय, तथा एलमिना 30, 4-6 गोली या 2-3 बूद दिन भर में 2-3 बार का प्रियोग किया जाता है। इन दोनों दमाओं के कुछ समय के सेवन से लाइटिंग के कड़े होने, मल करते समय जोर लगाने की स्थिती हो, दर्द हो, खिचाओ हो, इन सब में बहुत ही अच्छा आराम मिलेगा। अगर इन दमाओं के सेवन से आपको कमाराम मिल रहा है, तो अपनी दिन चरया, अपनी जीवन सहली और अपने खान पान का ध्यान रखें। उसे संतुलित करने का प्रयास करें, साथ ही साथ दवा, आपको निश्चित रूप में आराम मिलने लगेगा। तो दोस्तों, ये था लाइटिंग यामल के कड़े होने की स्थिती में बिसेश रूप से उप्योगी एक होम्योपैथिक फार्मूला, कुछ होम्योपैथिक मेडसिन। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा, हमें जरूर बताएं, वीडियो को लाइक करें, सेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहें। मिलते हैं किसी और नालिजबुल और इनफार्मेट्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जै हिंद, जै भारग।